हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करेंगे Exercise 5.1 का Question number 2। तो Question number 2 क्या कहता है, Why is it better to use a divider than a ruler while measuring the length of line segment. तो यहाँ पे कह रहा है कि अगर हम लाइन सेगमेंट को मेज़र कर रहे हैं तो हमारा डिवाइडर जो है वो बेटर देन होता है रूलर से, और ये क्यों होता है ये चीज़ हमें बतानी है। तो यहाँ पे हम इसको एक एग्जांपल से करते हैं। जैसे हमने यहाँ पे एक लाइन ले ली इस तरह से और इसको हमने नाम दे दिया P और Q। अब अगर हम इसको रूलर से मेज़र करें, यहाँ पे ये हमने रूलर ले रखा है, इसको हम पटरी बोलते हैं और स्केल भी बोलते हैं। तो अब अगर हम यहाँ पे इसको मेज़र करना चाहें तो अगर हम इस तरह से पटरी रखें तो यहाँ पे एरर ये हो सकती है कि कभी-कभी हम यहाँ पे ज़ीरो पे रखने की बजाय कहीं और पॉइंट रख देते हैं। और दूसरी चीज़ यहाँ पे अगर हम देखो ज़ीरो पे इसको रखें भी तो यहाँ पे ये आ रहा है 4 और 5 के बीच में यहाँ कहीं पे, और यहाँ पे ये छोटे-छोटे लाइंस दे रखी हैं जिसको हम मिलीमीटर बोलते हैं। तो अब यहाँ पे अगर हम इस पॉइंट को देखें तो यहाँ पे ये चूंकि इतने छोटे हैं तो हमें लग रहा है कि ये कहीं 8 पे है या कहीं 9 पे है। तो अब यहाँ पे हमें एक डाउट आ गया कि ये हमारा या तो 4.8 है या फिर 4.9 है, हमें एक्यूरेसी नहीं मिली। लेकिन अगर हम इसका डिवाइडर से देखें तो हमने यहाँ पे ये डिवाइडर ले लिया और इस डिवाइडर की जो एक कोन है वो हमने यहाँ पे रख दी, ठीक है, और दूसरी चोन जो है इसकी हमने यहाँ पे रख दी जो हमें पॉइंट दे रखे हैं। अब हमारा यहाँ पर हम देख सकते हैं कि आसानी से इसको हमने ले लिया, ठीक है। अब हम इसको क्या करते हैं, स्केल के ऊपर नाप के देखते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको पहले रखा इस तरह से ज़ीरो पे, और दूसरा हमने यहाँ पे रखा इसको इस तरह से, और यहाँ से हमें दिख रहा है कि ये जो दूसरी वाली चोन है वो हमारी कहाँ जा रही है, 4.8 पे। तो इसका मतलब इसकी जो डिस्टेंस होगी वो हमारी क्या होगी, 4.8 सेंटीमीटर। तो डिवाइडर से जब हम मेज़र करते हैं तो एक्यूरेसी जो है वो बढ़ जाती है। तो आंसर में भी हम ऐसे ही लिखेंगे। तो यहाँ पे हम आंसर में क्या लिखेंगे, answer accurate measurement will be possible. तो यहाँ पे यही पूछा था कि डिवाइडर हमारा रूलर से बेटर क्यों होता है, तो यहाँ पे हमने आंसर लिख दिया कि इससे जो है हमें एक्यूरेट मेजरमेंट मिल पाता है। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।